हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं जीवों में श्वसन। ठीक है, जीवों में श्वसन का मतलब है कि हमें पढ़ना है जंतुओं में श्वसन और पौधों में श्वसन। ठीक है, रेस्पिरेशन इन ऑर्गेनिजम्स, सब में, पौधे में भी और जंतुओं में भी। ठीक है, इसमें हमें जो पढ़ना है वह है बाह्य श्वसन, गैसों का विनिमय, आंतरिक श्वसन और कोशिकीय श्वसन। इसमें से जो प्लांट्स हैं ना, प्लांट्स में जो श्वसन पाया जाता है वह कौन सा होता है? कोशिकीय श्वसन, सिर्फ यही पाया जाएगा। क्यों? क्योंकि बाह्य श्वसन, गैसों का विनिमय और आंतरिक श्वसन, इसके लिए जिन अंगों की आवश्यकता होती है उन्हें हम कहते हैं श्वसन तंत्र। ठीक है, सभी अंग मिलाकर जो तंत्र बनाते हैं वो है श्वसन तंत्र। और श्वसन तंत्र जंतुओं में ही पाया जाता है, वह भी जो हायर एनिमल्स हैं उनमें पाया जाता है। ठीक है, तो बाह्य श्वसन, गैसों का विनिमय, आंतरिक श्वसन, इसको हम सबसे पहले पढ़ेंगे। उसके बाद हम कोशिकीय श्वसन पढ़ेंगे जिसमें ग्लाइकोलिसिस और क्रेब्स साइकिल आते हैं। ठीक है, तो हमें जो कुछ पढ़ना है वो है breathing, exchange of gases, transportation of gases, internal respiration, cellular respiration, इन सबको जानना है हमें। तो सबसे पहले हमें जानना होगा कि रेस्पिरेटरी जो ट्रैक्ट है या फिर ये कहें कि जो हमारा श्वसन तंत्र है वह श्वसन तंत्र कैसा है। ठीक है, लेकिन उससे भी पहले हमें ये जानना होता है कि क्या सभी जंतुओं में श्वसन तंत्र पाया जाता है। हमने कहा कि यह जो श्वसन तंत्र है यानी इस सब कार्य जहाँ होंगे वह श्वसन तंत्र है। और श्वसन तंत्र के बारे में हमने कहा कि यह जंतुओं में पाया जाता है, तो क्या सभी जंतुओं में ये पाया जाता है? जी नहीं, सभी जंतुओं में ये नहीं पाया जाता। हमने कहा कि हायर एनिमल में पाया जाता है। तो कौन है हायर एनिमल और कौन है लोअर एनिमल्स, ये सब तो आप जानते ही हो, ये हम आपको पढ़ा चुके हैं जब हमने आपको बताया था जंतुओं का वर्गीकरण। अभी तक अगर नहीं पढ़ा है तो उसको आप जरूर पढ़ लीजिएगा क्योंकि वहाँ से एक नंबर के क्वेश्चन आएंगे। तो चलिए देखते हैं हम बाकी जंतुओं में, अगर हम मैमल्स को छोड़ दें, मैमल्स में तो यह सभी तंत्र, यह पूरा तंत्र पाया जाता है, सभी अंग पाए जाते हैं। लेकिन अगर हम मैमल्स को छोड़ दें तो इसके पहले के जितने भी जीव हैं वे किस प्रकार से श्वसन करते हैं, यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, वन लाइनर है, आप आराम से देख लो, जल्दी से देख लो। तो यहाँ सबसे पहले हम बात करें अगर जंतुओं में श्वसन की, तो देखिए जंतुओं में जो श्वसन होता है तो शुरुआत हम करते हैं सबसे पहले प्रोटोजोआ से। प्रोटोजोआ जो सिंगल सेलुलर होता है, ठीक है, एक ही सेल होती है। तो इसमें जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन, यहाँ से अंदर गैस आती है, ठीक है, ऑक्सीजन इंटर करती है और क्या होता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड है वह बाहर निकल जाती है। कहाँ से निकल रही है? इसी प्लाज्मा मेम्ब्रेन से। तो इसकी एक ही कोशिका से पूरा जो श्वसन है यह पूरा हो जाता है। ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करें इसके आगे की, तो अगला जीव आता है पोरीफेरा के जीव। ठीक है, यानी जिसमें स्पंज आती हैं। ठीक है, स्पंज यानी कि जितने भी ल्यूकोसोलेनिया हो गया, ठीक है। तो ऐसे जो जीव हैं ल्यूकोसोलेनिया, ठीक है, इसके साथ ही सिलेंट्रेटा, सिलेंट्रेटा यानी हाइड्रा, ठीक है, सिलेंट्रेटा जो संघ है इसमें हाइड्रा आता है, इसलिए मैंने कहा एज अ एग्जांपल हाइड्रा। उसके बाद हेलमेंथीज जिसमें टेनिया सोलियम भी आ जाता है और साथ ही इसमें आ जाती है एस्केरिस भी। क्यों? क्योंकि हेलमेंथीज में प्लेटी हेलमेंथीज और एस्के हेलमेंथीज दोनों आते हैं। ये सब मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, इसलिए मैं आपको बस डायरेक्ट बताती जा रही हूँ, ठीक है। इसके बाद आता है एनलिडा जिसमें केचुआ आ जाता है, नेरिस आ जाती है, ठीक। तो ये सभी जो जीव हैं या कैसे करते हैं अपना श्वसन, तो यह बॉडी सरफेस से करते हैं। क्यों? क्योंकि देखो अगर पोरीफेरा से बात करें तो यहाँ से अब शुरुआत हो चुकी है अधिक सेल्स की, ठीक है, यानी मल्टी सेल्यूलर होते हैं, ठीक है। यहाँ से आगे के जीव जो होते हैं वे क्या होते हैं, मल्टी सेल्यूलर होते हैं। तो मतलब एक से अधिक कोशिकाएं हैं, एक से अधिक कोशिकाएं हैं तो कुछ ऐसी कोशिकाएं हैं जो उत्तक के रूप में हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें अंग का निर्माण हो चुका है। तो ऐसे जीवों में जो श्वसन हो रहा है वो कैसे होगा, बॉडी सरफेस के द्वारा। मतलब अब इनका एक शरीर है, अब जैसे मान लो इतने सारी कोशिकाएं एक साथ जुड़ गई हैं, ठीक है, तो अब ये क्या हो गया, उत्तक का निर्माण हो गया। तो अब ये अंदर एक शरीर बन चुका है, तो इनका जो बॉडी है इस बॉडी के सरफेस से क्या होगा, इनमें कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलेगा और ऑक्सीजन अंदर आएगी, ठीक है। तो इनमें जो गैसियस एक्सचेंज के द्वारा गैस के एक्सचेंज हो रहा है इनके बदले में, ठीक है, तो इस तरीके से क्या हो रहा है, इनमें श्वसन हो रहा है, ठीक है। समझ में आ गया। एक क्वेश्चन डायरेक्ट ये पूछा जाता है, डायरेक्ट क्वेश्चन जो बनता है वह ये है कि केचुए में श्वसन कैसे होता है, केचुए में श्वसन कैसे होता है, तो यह स्किन के थ्रू होता है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा जा चुका है उसको मैंने यहाँ पे लिया है, ठीक है। इंसेक्ट में श्वसन कैसे होता है, जो कीट पतंगे होते हैं, जो भी कीट पतंगे हैं उनमें श्वसन कैसे होता है, तो ट्रैकिया के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है, ट्रैकिया के द्वारा होता है। इसके बाद इसमें इंसेक्ट मैंने लिखा है, एक जगह क्वेश्चन ये था कि कॉकरोच में श्वसन किसके द्वारा होता है, श्वसन अंग कॉकरोच का क्या है, तो वह भी ट्रैकिया ही होगा। उसके बाद अगला आता है एनेलिडा, ठीक है, एनेलिडा में यही केचुआ वाले जीव आ गए, केचुआ आ गया, नेरिस आ गया, ये सब आ गए। और इसके साथ मोलस्का, मोलस्का यानी जिसमें घोंघा और सीप आते हैं। आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा मतलब कि इंसेक्ट ही हैं, इंसेक्ट जिसमें आते हैं या अदर, लेकिन इंसेक्ट को छोड़ के जो बाकी आर्थ्रोपोड्स हैं, ठीक है, आर्थ्रोपोड्स में इंसेक्ट को छोड़ के जो बाकी आर्थ्रोपोड्स हैं उनकी बात कर रहा है। और साथ ही मछलियाँ या कैसे करती हैं श्वसन, ये सब गिल्स पाया जाता है इनमें, ठीक है, कैसा होता है, गिल्स पाया जाता है। यहाँ पर देखो जो टैडपोल लार्वा है ना, टैडपोल लार्वा किसमें पाया जाता है? मेढक में पाया जाता है। तो टैडपोल लार्वा में भी गिल्स पाया जाता है, जबकि उसे मैंने यहाँ पे नहीं लिखा ना। क्यों नहीं लिखा? क्योंकि टैडपोल लार्वा में एक्सटर्नल गिल पाया जाता है, उसे ना आप बाहर से गिल्स को ऐसे निकले हुए, जैसे अगर ये टैडपोल लार्वा है ना तो आप ऐसे देख सकते हैं कि यहाँ पर उसके गिल्स निकले हुए हैं, ठीक है। बाकी इसमें आपको गिल्स नहीं दिखाई देंगे। कुछ मछलियाँ हैं जो मछलियों में आपको छेद यहाँ से दिख सकते हैं, यहाँ पे छेद दिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो टैडपोल लार्वा है उसमें एक्सटर्नल गिल पाए जाते हैं, गिल दिखाई देते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है। अगला देखते हैं। अब एक क्वेश्चन ये बनता है कि स्कॉर्पियन में श्वसन तंत्र या श्वसन अंग कौन सा है? स्कॉर्पियन में श्वसन अंग कौन सा है, ठीक है। इसके साथ ही मक ऐसे पूछा जाता है कि मकड़ी में श्वसन अंग कौन सा है, यानी स्पाइडर में और स्कॉर्पियन में कौन सा पाया जाता है, तो इनमें बुक लंग पाया जाता है। क्या पाया जाता है? बुक लंग पाया जाता है, ठीक है। और डिफ्यूजन लंग भी इसको कहा जाता है। बुक लंग को क्या कहते हैं? Diffusion lung. ये पूरा एक स्क्रीनशॉट अगर आप चाहो तो ले लो, क्योंकि ये सारे जो है ना एक क्वेश्चन से मैंने बनाए हैं वन लाइनर, ये सारे क्वेश्चंस थे। अगला है प्रॉन, टैडपोल लार्वा और फिश, इसमें क्या पाया जा रहा है? गिल्स पाई जा रही है। मैंने यहाँ पर कहीं लिखा टैडपोल लार्वा जो है उसमें क्या है? एक्सटर्नल गिल्स पाई जा रही हैं, ठीक है। यहाँ पे जो प्रॉन होता है, जो टैडपोल प्रॉन कहाँ का है? यही आर्थ्रोपोडा का ही है प्रॉन, ठीक है। टैडपोल लार्वा और फिश, ये मैंने ऊपर लिखा है, ये गलती से यहाँ पे था, यहाँ लिखना ही नहीं था मुझे इसे, ठीक है। अगला है फ्रॉग। फ्रॉग में क्या पाया जाता है? लंग पाया जाता है, ठीक है। अच्छा, फ्रॉग की एक खास बात बताऊँ, फ्रॉग जो होता है यानी जो मेढक है वह श्वसन कैसे करता है? जो फ्रॉग है वह अपने फेफड़ों से भी श्वसन करता है, अपनी स्किन से भी श्वसन करता है और इसमें बकल लाइनिंग भी पाई जाती है। तो अब एक क्वेश्चन बनता है कि हाइबरनेशन के टाइम में, ठीक है, यानी कि जब शीत निद्रा होती है, ठंडक के दिनों में आपको मेढक दिखता है क्या? मेढक ठंडक के दिनों में नहीं दिखता ना, क्यों? क्योंकि उस समय वो सो जाता है, ज़मीन के नीचे जा चुका होता है। तो उस समय एक लंबी अवधि की जो नींद होती है जाड़े के दिनों में, जो जंतुओं की जाड़े के दिनों में, जैसे कि छिपकली उस समय आपको नहीं दिखाई देगी, अब और भी काफ़ी जो कीड़े मकोड़े हैं वो आपको जाड़े के दिनों में नहीं दिखाई देंगे। तो जब कोई जीव जाड़ों के दिनों में सो जाए तो उसे हाइबरनेशन, गर्मी के दिनों में सो जाए तो एस्टिवेशन। तो यह जो फ्रॉग होता है जब जाड़े के दिनों में सोता है हाइबरनेशन, तो उस समय पूछा जाता है क्वेश्चन कि उस समय श्वसन ये कैसे करता है, तो उस समय श्वसन किससे करता है? अपनी स्किन से करता है, ठीक है। उसके बाद देखो जो टैडपोल लार्वा है इस एक्सटर्नल गिल्स पाए जाते हैं। उसके बाद रेप्टाइल्स में, बर्ड्स में और मैमल्स में, ठीक है, रेप्टाइल्स, बर्ड और मैमल, इन सब में क्या पाए जाते हैं? लंग्स पाए जाते हैं। तो अगर हम ये कहें कि फिश को छोड़ दें तो सभी वर्टिब्रेट्स में, फिश भी वर्टिब्रेट में है, लेकिन फिश को अगर हम छोड़ दें, मछलियों को छोड़ दें, तो उसके आगे के जितने भी जीव हैं, जितने उससे हायर हैं, उन सब में फेफड़े पाए जाते हैं, ठीक है। कौन कौन आ गया इसमें? मेढक आ गया, और फिर रेप्टाइल्स में सांप आ गए, घड़ियाल आ गए, या फिर ये आ, क्या हो गया, कछुए, ठीक है। इसी तरह से चिड़िया जितनी भी हैं और जितने भी मैमल्स हैं, इन सब में क्या पाया जाता है, लंग्स पाए जाते हैं, ठीक है। अच्छा, बर्ड्स जो होती हैं यानी जो चिड़िया होती हैं, उनमें जो लंग होती है ना, उसमें लंग में यानी फेफड़े में एयर सैक पाया जाता है। एयर सैक सैक क्या करता है, इनको हवा में उड़ना होता है, तो शरीर को हल्का करने का काम कौन करता है, एयर सैक करता है, ठीक है। इतना आ गया आपको समझ में, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना आपको लेना हो तो। आगे बढ़ते हैं हम, अगला है देखिए मनुष्य में श्वसन तंत्र। तो अगर हम बात करें मनुष्य के श्वसन तंत्र की, तो इसकी शुरुआत कहाँ से होती है? इसकी जो शुरुआत होती है वो होती है नाक से, ठीक है। यहाँ दे, देखो तो नोज से इसकी शुरुआत हो रही है और नोज का जो सबसे पहला जो पॉइंट है नॉस्ट्रिल है, ठीक है। क्या है, नॉस्ट्रिल है। ये जो ये पार्ट है ये क्या हो गया, नॉस्ट्रिल हो गया। यहाँ से शुरुआत होती है। फिर हम पीछे जब जाते हैं यहाँ पर ऊपर, तो देखो यहाँ पर एक स्पेस दिख रहा होगा आपको, ये माउथ है, ठीक है। यहाँ पर एक स्पेस दिख रहा है ना, ये जो स्पेस है, यह जो स्पेस है इसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं, नेसल कैविटी। क्या कहते हैं, नेसल कैविटी कहते हैं, मतलब कि नाक की गुहा, ठीक है, नाक की गुहा, नासिका गुहा। गुहा का मतलब एक बड़ा सा स्पेस, ठीक है, एक बड़ा सा स्पेस। अब बड़ा सा स्पेस ये क्यों होता है पता है, जो हम बाहर से ऑक्सीजन ले रहे हैं, ठीक है, बाहर से जब हम गैस ले रहे हैं तो ये जो हवा जो हम ले रहे हैं, ये हवा गर्म भी हो सकती है और बहुत ठंडी भी हो सकती है। तो इतनी गर्म या ठंडी हवा हमारे फेफड़ों तक न जाए, इसलिए ज़रूरत है उसके टेम्परेचर को मेंटेन करने की। तो यह मेंटेन करने का, टेम्परेचर को मेंटेन करने का काम कौन कर रहा है, नेसल कैविटी करता है। अब ज़्यादा जगह है तो यहाँ पर एक गई, फिर वहाँ पर ठंडी हुई। यहीं पर एक काम और होता है कि जो भी हम क्या क्या लेते हैं, जो नाइट्रोजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, सब कुछ तो हम इनहेल कर रहे हैं, हम उसको छोड़ थोड़े रहे हैं, सब कुछ हम ले रहे हैं। तो जब हमने उन सबको लिया तो ये क्या गया, यहाँ पर नेसल कैविटी में आके यहाँ से पास कौन होता है, सिर्फ ऑक्सीजन अंदर चली गई और बाकी जो धूल के कण वगैरह हैं वो नॉस्ट्रिल में और थोड़ा ऊपर नेसल कैविटी में जाके चिपक गए, ठीक है। तो ये वहाँ से आगे नहीं बढ़ पाते हैं। उसके बाद नीचे थोड़ा सा और ये बढ़ता है नीचे तो आता है यहाँ पर नेसल फेरिंग्स होता है। नेसोफेरिंग्स, अब मैं बात करूँ तो देखो फेरिंग्स जो है ना, ग्रसनी, ग्रसनी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट सीधा बोलते हैं इसको, क्या कहते हैं, श्वसन तंत्र और पाचन तंत्र दोनों का ही जो कॉमन पासेज है, मतलब एक ऐसा रास्ता जहाँ से दोनों रास्ते अलग-अलग हो जाते हैं, ठीक है। यही कहें कि ऐसा मोड़ जहाँ पर दो रास्ते आकर आपस में मिल जाते हैं, उस जगह को कहते हैं क्या, फैरिंग्स, ठीक है। यहीं से रास्ते अलग भी होंगे, यहाँ से आया, ठीक, ये ऊपर से नेसल जो श्वसन तंत्र आ रहा है, ऊपर से नेसल कैविटी आ रही है, ऊपर से ये रास्ता आ रहा है, और नीचे से माउथ होता है ना, तो ये आया, दोनों यहाँ पर आए, और यहाँ से आके जो नेसल कैविटी है वो आगे की तरफ मुड़ गया, ठीक है। ये जो यहाँ पे फेरिंग्स में ये दोनों मिले, ये फेरिंग्स है, दोनों मिले, और जो नेसल कैविटी वाला रास्ता था यानी जो श्वसन तंत्र का रास्ता था वो आगे की तरफ हो गया, और जो रास्ता पाचन तंत्र का था वो पीछे की तरफ हो गया, ठीक है। अब एक नीचे से पीछे से ग्रास नली जा रही है और आगे से ट्रैकिया जा रही है। आ गया समझ में आपको ये क्या है? मतलब यहाँ पर ये दोनों एक जगह से मिल रहे हैं और मिलके पीछे ऊपर वाला आगे आ गया, नीचे वाला पीछे चला गया, ठीक है। तो इसीलिए जो हमारा पाचन तंत्र की जो ग्रास नली थी, ठीक, वो ग्रास नली कहाँ थी? पीछे थी। और जो ट्रैकिया है, ट्रैकिया यानी कि जो श्वसन तंत्र का भाग है, ट्रैकिया यानी विंड पाइप जिसे कहते हैं, वायु नली, यह कहाँ पे हो जाता है? आगे की तरफ है, ठीक है। तो कभी अपने गले पर हाथ यहाँ पर रखो, गले पर, तो आपको कुछ टाइट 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 सा लग रहा है ना, ये क्या है? यहाँ पर जो कार्टिलेज के बने हुए छल्ले हैं, ठीक है, कार्टिलेज के बने हुए छल्ले हैं, यही ग्रसनी को आगे ले जाते हैं। इसीलिए हमारा जो अगर जो अगर पाचन तंत्र आगे होता, ठीक है, मतलब कि ग्रास नली अगर आगे होती तो क्या होती, पिचक जाती ना, कभी अगर कोई ऐसे छू भी देता तो वो पिचक जाती, इसीलिए यह ना पिचके, इसलिए उसको पीछे रखा गया। और आगे जो ट्रैकिया रखी गई, ट्रैकिया में क्या किया गया, कार्टिलेज लगा दिया गया, ठीक है, ताकि आप इसको दबा ना सको। लोग कहते हैं ना टेटुआ दबा देंगे, ज़्यादा बोलोगे तो टेटुआ दबा देंगे। वो वास्तव में लैरिंग्स होता है। क्या होता है? लैरिंग्स, जिसे हम स्वर यंत्र कहते हैं और इसी को टेंटुआ बोलते हैं। अगर उसको दबा दिया जाए ना तो आवाज़ नहीं निकलेगी, ठीक है, तो उसी को कहते हैं टेटुआ दबाना। आगे बढ़े तो यहाँ आपने जान लिया ट्रैकिया, आ, क्या फेरिंग्स, ठीक है। फेरिंग्स वो जगह है जहाँ से दोनों रास्ते एक जगह मिलते हैं और फिर अलग हो जाते हैं। इसके बाद ट्रैकिया के बाद आता है, ओ, सॉरी फेरिंग्स के बाद आता है लैरिंग्स, ठीक है। आगे मैं आपको सब कुछ दिखाऊंगी। यहाँ पर ये है लैरिंग्स, ठीक है, ये आगे जो दिख रहे हो आप लैरिंग्स है। यही लैरिंग्स जब तेरह चौदह साल के बच्चे होते हैं, मतलब जब लड़के होते हैं ना तेरह चौदह साल की उम्र में, तो यहाँ पर आप देखते होंगे लड़कों का निकला हुआ होता है, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा ऐसे ये पार्ट यहाँ पर ये आगे की तरफ थोड़ा सा निकला हुआ होता है, ये बाहर से दिखाई देता है। यही वह समय होता है कि जब लड़कों की आवाज़ भारी होती है और लड़कियों की आवाज़ पतली हो जाती है, क्योंकि जो वोकल कार्ड है, वोकल कार्ड मतलब कि जो बोलने के लिए जो यहाँ पर कार्ड्स हैं, वोकल कार्ड बोलते हैं उनको, वे यहीं लैरिंग्स में पाए जाते हैं, ठीक है।
लड़कियों की जो आवाज़ इतनी पतली होती है वह इसी की वजह से होती है, क्योंकि यहाँ जो लैरिंग्स है ना, इसकी जो वॉइस होती है गर्ल्स की, वो वोकल कार्ड की वजह से ही इनकी हाई पिचेज होती हैं, ठीक है। पिच कैसी होती है? हाई होती है। और जब पिच हाई होगी तो क्या होगी? आवाज़ पतली होगी, ठीक है। और जब पिच लो होगी तो क्या होगी? आवाज़ भारी होगी, ठीक है। इसीलिए लड़कों की आवाज़ भारी हो जाती है बारह तेरह साल चौदह साल की उम्र के बाद। और यहीं पर मैं अभी बता रही थी कि यहाँ पर एक निकला हुआ सा भाग बाहर से दिखता है गले पे, ठीक है, जैसे लगता है कि हड्डी निकली हुई है बाहर, तो उसी को हम क्या बोलते हैं? Adam's apple. क्या बोलते हैं? Adam's apple. इस वर्ड को कभी मत भूलना, क्या होता है वो? एडम्स एप्पल होता है। और यह क्वेश्चन में पूछा जाता है कि उसे क्या कहते हैं, लैरिंग्स में जो भाग, जो निकला हुआ भाग होता है उसे क्या कहते हैं। या कभी-कभी ये पूछता है कि एडम्स एप्पल कहाँ पाया जाता है, या ये पूछता है कि एडम्स एप्पल किस अंग का भाग है, या एडम्स एप्पल किस तंत्र का भाग है, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया एडम्स एप्पल कहाँ पर पाया जाता है और इसका वर्क क्या है। जो आवाज़ का भारीपन है वह इसी की वजह से होता है बॉयज़ में। इसके बाद अगर हम बात करें तो अब आता है ट्रैकिया। ये क्या है? जो पाइप नीचे आ रही है वो क्या है? ट्रैकिया है। यह ट्रैकिया आगे आके दो भागों में बढ़ जाता है। ऐसा लग रहा है ना कि जैसे कोई पेड़ है और वो पेड़ आके आगे ऊपर बढ़ा एक शाखा और ऊपर दो शाखाओं में वो बंट गई। तो ये जो दो शाखाओं में बटी इसको हम कहते हैं ब्रोंकियाई। क्या कहेंगे? ब्रोंकियाई। यही ब्रोंकियाई आगे बहुत बार शाखाओं में बढ़ती है, बिल्कुल पेड़ की तरह। ये समझ लो पीपल का पेड़ है, बहुत बार बढ़ती है शाखाओं में और ढेर सारी शाखाओं में। इन शाखाओं को कहते हैं ब्रोंकियोल्स। क्या कहते हैं? ब्रोंकियोल्स। और यह ब्रोंकियोल्स आगे चल के ऐसे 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 बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं? ऐसे खाली जगह, मतलब कोष्ठक बन जाता है। इसी को कहते हैं एल्वोलाई या फिर वायु कोष्ठक। समझ में आ गया? इसके बाद यह सब कुछ जिसके अंदर पाया जाता है, जिसके अंदर बाहर एक कवर बना लेते हैं, ये सब कुछ रहते हैं और इसके बाहर एक कवर बना लेते हैं। इसी कवर को हम क्या कहते हैं? लंग कहते हैं या फिर फेफड़ा कहते हैं। और यह फेफड़ा नीचे ना झुक जाए इसलिए इसके बीच में, ठीक है, नीचे डाइजेस्टिव सिस्टम है, ऊपर क्या है? respiratory system है, ठीक है। तो इन दोनों को अलग करने के लिए यहाँ पर क्या पाया जा रहा है? यहाँ पर क्या पाया जाता है? डायाफ्राम पाया जाता है। और ये डायाफ्राम क्या करता है? थोरैकिक कैविटी को हमारे जो नीचे वाली कैविटी है उससे अलग करने का काम करता है, ठीक है। समझ में आ गया आपको? धड़ को पेट से अलग करने का काम कौन कर रहा है? यही डायाफ्राम करता है। तो इसका यूज काफ़ी ज़्यादा, इसका जो डायाफ्राम का यूज है या अलग तो करता ही है, साथ में इसका यूज श्वसन तंत्र में है, ठीक है। तो अब हम जरा इसको बेहतर तरीके से देख के समझ लेते हैं। अब ऐसे समझ लीजिए कि यह कोई पेड़ है, ठीक है, यह कोई पेड़ है, यहाँ से ऊपर से समझिए कि ऊपर ये नॉस्ट्रिल है, फिर उसके बाद नेसल कैविटी है जहाँ पर सब कुछ स्टोर हो रहा है। उसके बाद ये आया यहाँ पे आगे, अगर ये बढ़े ऐसे ट्रैकिया, तो ट्रैकिया फिर किस में बढ़ रहा है, ब्रोंकियाई में, ठीक। और यह ब्रोंकियाई की ढेर सारी जो शाखाएं हैं, ये सभी ढेर सारी जो शाखाएं हैं वो क्या हैं, ब्रोंकियोल्स हैं। और ये जो पत्तियां हैं, ठीक है, जो पत्तियां हैं, ये पत्तियां क्या हो गई, एल्वोलाई हो गई। ऐसे समझ सकते हो आप, ठीक है। एक उल्टा पेड़ है, आप ऐसे समझ लो। तो चलिए इसको समझ गए आप। अब इसके जो भी अंग हैं और क्या क्वेश्चंस बनते हैं, ये पूरा आप स्क्रीनशॉट ले लेना इसका। यहाँ से आप इसकी पहले स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन बनेंगे। हर जितने पॉइंट्स आप देख रहे हैं ना, हर पॉइंट एक क्वेश्चन है। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहला नॉस्ट्रिल क्या होती है? रेस्पिरेटरी पास की जो पासेज होता है, रेस्पिरेटरी पासेज, उसका सबसे पहला जो अंग है वो क्या है, नॉस्ट्रिल है, ठीक है। इसी के द्वारा हम क्या करते हैं, उच्छ्वासन, यानी कि श्वास को लेना या मत छोड़ना, यानी कि ऑक्सीजन को अंदर लेना और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना। ये काम हम किससे करते हैं, इसी नॉस्ट्रिल से। अच्छा, जब हम बात करते हैं श्वसन की ना, तो श्वसन में सिर्फ सांस का लेना, अंदर जाना और बाहर जाना नहीं है, उसको हम कहते हैं उच्छ्वासन, जिसमें हम कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल रहे हैं और ऑक्सीजन को अंदर ले रहे हैं, वो तो क्या हो गया, उच्छ्वासन। यह पहुंचता है कोशिकीय श्वसन तक, मतलब जब हर कोशिका ऑक्सीजन को ले ले और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर कर दे, तब हमारा कंप्लीट होता है श्वसन श्वसन, ठीक है। उसके बाद देखो अब दूसरा आता है नेसल कैविटी। नेसल कैविटी क्या करता है, यह जो टेम्परेचर है, जो ऑक्सीजन या जो हम बाहर से हवा ले रहे हैं, उस हवा का जो टेम्परेचर है, उस टेम्परेचर को मेंटेन करने का काम कौन करता है, नेसल कैविटी करता है। आ गया समझ में यहाँ तक आपको? तो देखिए नेसल कैविटी में क्या होता है कि आ, हाँ बस इतना ही समझो, इससे ज़्यादा कोई कुछ पूछेगा भी नहीं। इसके बाद देखो यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि इपीग्लॉटिस, इपीग्लॉटिस के बारे में आपको बताया था। तो जो नेसोफैरिंक्स होता है ना, नेसोफैरिंक्स मतलब जो नेसल कैविटी है, जब वो नीचे पाइप के द्वारा नीचे आती है तो वो क्या कहलाता है, नेसोफैरिंक्स कहलाता है, ठीक है। नेसोफैरिंक्स वो जगह है जहाँ पर ये फैरिंक्स है, ठीक है। चूँकि ये रास्ता नाक से होके आ रहा है इसलिए इसको नेसोफैरिंक्स कहते हैं, ठीक है। तो ये देखो इसमें जो फैरिंक्स होती है उसमें एक जगह है, एक दरवाज़ा है, उस दरवाजे को क्या कहते हैं, ग्लॉटिस, ग्लॉटिस, ठीक है, क्या कहते हैं, ग्लॉटिस। और एक ग्लॉटिस क्या करता है, फैरिंक्स को और लैरिंग्स को जोड़ने का काम करता है, ठीक है। तो यही ग्लॉटिस, अभी मैं आपसे बात कर रही हूँ ना, तो यही ग्लॉटिस ऊपर नीचे दाएं बाएं, मतलब ऊपर नीचे हिल डुल रहा है, ठीक है। यही ग्लॉटिस यह क्या करता है कि जब हमें सांस लेनी होती है ना, तो यह दरवाज़ा खोलता है। ये दरवाज़ा है फैरिंक्स से लैरिंग्स में जाने का, ठीक है। फैरिंक्स से लैरिंग्स में जाने का दरवाज़ा कौन है, ग्लॉटिस है। तो यह खुलेगा तो जाएगा, ठीक है।
अब बताऊं जो लैरिंग्स होता है इसमें पाया जाता है ईपीग्लॉटिस। तो पूछा जाता है कि ईपीग्लॉटिस किसका पार्ट है, तो लैरिंग्स का पार्ट है। और ये जैसे एक आ, क्या है, कार्टिलेज का बना होता है, ईपीग्लॉटिस का बना होता है, कार्टिलेज का बना होता है। और ये करता क्या है, यह जैसे ही भोजन गया ना, हमारे मुंह में भोजन जब जाता है अंदर हम निगलते हैं, तो ये क्या करता है, ये नीचे आ जाता है। नीचे जैसे ही झुकेगा तो हम जानते हैं ये यहाँ पर पाया जाता है, और यहाँ पर देखो दो पाइप दिख रही है अब, ठीक है। तो यहाँ पर ये इपीग्लॉटिस है, इपीग्लॉटिस नीचे की तरफ झुक जाता है। और अब क्या हुआ, ये आगे वाली जो पाइप है, जो श्वसन पाइप है यानी कि विंड पाइप या जिसे हम ट्रैकिया कहते हैं, वो बंद हो जाता है, ठीक है। और इपीग्लॉ जो ग्लॉटिस है वो ऊपर उठ जाता है। तो यहाँ पर एक क्या होता है, भोजन ग्रास नली में अंदर चला जाता है। समझ में आया। इसके बाद अगला है ट्रैकिया। ट्रैकिया या में पाया जाता है गॉबलेट सेल। क्या पाई जाती है, गॉबलेट सेल पाई जाती है ट्रैकिया में। और ट्रैकिया यानी कि इसे हम कहते हैं विंड पाइप, इसी को कहते हैं। और ये क्या करती है, म्यूकस, जैसे हमारे कभी-कभी हमें कफ हो जाता है ना, वो कफ बाहर निकलता है, तो उसे बाहर पुश करने का काम कौन करता है, यही गॉबलेट सेल करती हैं, ठीक है। यही म्यूकस होता है जो पस, ओ, कफ के रूप में बाहर आता है। अगला है ब्रोंकियाई। ब्रोंकियाई क्या होता है, ब्रोंकियाई यही ट्रैकिया दो भागों में बढ़ जाता है। यहाँ पर मैंने बताया ना, ट्रैकिया दो भागों में बढ़ जाता है, इसी को क्या कहते हैं, ब्रोंकियाई कहते हैं। और इसकी जो सेल्स होती हैं ना, वो सिलिएटेड कॉल्यूमनर एपिथेलियम सेल होती हैं। सिलिएटेड कॉल्यूमनर एपिथेलियम सेल, आपको बहुत ज़्यादा याद नहीं करना, बस एक बार मैंने इसको बता दिया, आपको याद रखना। इसके बाद यह ब्रोंकियाई बहुत सारे ब्रांचेज में और बढ़ती है, जिसको क्या कहते हैं, ब्रोंक्यूल्स कहते हैं। तो पहला जो ब्रोंक्यूल है वो क्या है, टर्मिनल ब्रोंक्यूल है। उसके बाद रेस्पिरेटरी ब्रोंक्यूल, उसके बाद एल्वियोलर डक्ट होता है। एल्वियोलर डक्ट का मतलब होता है, डक्ट का मतलब ऐसी जगह होती है जहाँ से एल्वियोलाई का निर्माण होता है, ठीक है। यानी जहाँ से वायु कोष्ठक का निर्माण होता है उस जगह को क्या कहते हैं, उसको कहते हैं एल्वियोलर डक्ट। और इसका निर्माण कैसे हुआ है एल्वियोलर डक्ट का, इन्हीं रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल से हुआ है, ठीक है। रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल किस में बदलता है, एल्वियोलर डक्ट में, और एल्वियोलर डक्ट जो बदलता है वो एल्वियोलाई का निर्माण करता है, ठीक है। तो अब हम बात करें अगर जो हमारा फेफड़ा है उसकी फिजियोलॉजिकल यूनिट क्या है, तो वो क्या है, एल्वियोलाई है, ठीक है। यहाँ तक आ गया समझ में। तो अब देखिए जो लंग और उसके बाद अगला आता है लंग या डायाफ्राम, तो यह सबको एक बाहर से जो कवर दिया गया है वह कवर कहलाता है लंग, ठीक है। पूरा एक ढका हुआ दो भागों में डिवाइड किया हुआ जो है पार्ट वो कहलाता है फेफड़ा या लंग, ठीक है। और इसको बांटने का काम, जो लंग्स हैं ऊपर लंग्स और नीचे जो हमारा स्टमक है या फिर एक कहें कि जो हमारा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है, उन सबको बांटने का काम कौन कर रहा है? ये डायाफ्राम कर रहा है, ठीक है। एडम्स एप्पल क्या होता है? जो थायराइड कार्टिलेज है लैरिंग्स का, उसे हम कहते हैं एडम्स एप्पल, ठीक है। यानी लैरिंग्स में पाया जाता है एडम्स एप्पल, ठीक है। और जो लैरिंग्स होती है ना, वे नाइन कार्टिलेज की बनी होती हैं। कितनी कार्टिलेज पाई जाती हैं? नाइन। उन्हीं में से जो थायराइड कार्टिलेज होती है उसी से बनता है, उसी को कहते हैं एडम्स एप्पल। आगे समझ में? ये बाहर की तरफ निकला हुआ होता है बॉयज में। आगे देखो, अब हम क्वेश्चंस की बात करेंगे। यहाँ से बस इतना ही आप जानो, बाकी जो इसका वर्क है वो मैं आपको आगे बताऊंगी कैसे काम करता है, ठीक है, वो आगे बताऊंगी। मैंने अभी आपको श्वसन तंत्र बताया है ताकि आप समझ लो। अच्छा, मैं आपको लंग्स के बारे में थोड़ा सा और बताऊंगी। ये जो लंग्स है ना, इसमें यहाँ पर देखो, ये राइट है, ये लेफ्ट है, ठीक है। ये हो गई राइट लंग, ठीक, ये है राइट लंग, ठीक है, और ये वाली क्या हो गई, लेफ्ट हो गई, ठीक है। तो जो राइट लंग है ना, वो थ्री पार्ट्स में डिवाइड है, थ्री पार्ट्स में डिवाइड है। कितने पार्ट्स में? तीन पार्ट में। जो लेफ्ट लंग है वो कितने पार्ट में है? दो पार्ट में डिवाइड है। तो जो राइट वाली है ना, वो चौड़ी है, कैसी है? चौड़ी है। और जो लेफ्ट वाली है ना, वो पतली और लंबी है, ठीक है। क्यों? क्योंकि लेफ्ट में हमारा हार्ट भी तो है ना, तो उसको रहने के लिए जगह चाहिए, तो जगह कौन देगा? यही लेफ्ट वाली लंग हमें वहाँ पर जगह देती है। अच्छा, आपको एक और बात बताऊँ, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड ना लिपिड सॉल्युबल होते हैं, पता था आपको? क्या होते हैं? लिपिड सॉल्युबल होते हैं। यही तो वजह है जिसकी वजह से आसानी से गैसियस एक्सचेंज हो पाता है। अरे सेल्स हैं ना, उन सेल्स में अगर लिपिड हैं, सेल्स में भी लिपिड हैं, और ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड भी लिपिड सॉल्युबल हैं, इसलिए बड़े आराम से पार कर जाते हैं, ठीक है। अब देखो, जो लंग होते हैं ना, ये दो मेम्ब्रेन से ढकी होती है, इसमें दो मेम्ब्रेन पाई जाती हैं, ठीक है, एक अंदर वाली एक बाहर वाली। इन मेम्ब्रेन को हम कहते हैं प्लूरा। क्या कहते हैं? प्लूरा। ये नाम पूछना तो नहीं चाहिए, इसीलिए मैं नाम लिखा नहीं है, जितना आपको पूछने वाला था इसमें क्वेश्चन वो मैंने आपको लिख के बता दिया है, ठीक है। तो इसमें जो लंग के जो ऊपर के कवर हैं वो क्या कहलाते हैं? प्लूरा कहलाते हैं। दो होते हैं, एक आउटर का एक इनर का, ठीक है। तो जो बाहर वाला होता है, इनर वाला जो होता है, जो हाँ जो बाहर वाला होता है ना, वह कहता है पैरिएटल, ठीक है, पैरिएटल प्लूरा, और जो अंदर वाला होता है वो कहलाता है विसेरल प्लूरा, ठीक है। आगे समझ में? तो बढ़ते हैं अब क्वेश्चंस की तरफ। पाचन तंत्र तथा श्वसन तंत्र का उभयनिष्ठ भाग है। पाचन तंत्र और जो श्वसन तंत्र है उसका उभयनिष्ठ भाग कौन सा है? ग्रसनी। कौन सा है? ग्रसनी। ग्रसनी को क्या कहते हैं? फैरिंक्स, ठीक है।
फैरिंग्स। इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भोजन निगलते समय सांस मार्ग को कौन बंद कर देता है? कौन करता है? इपीग्लॉटिस। अगला, फेफड़ों में गैसों का आदान प्रदान किनके माध्यम से होता है? तो जो फेफड़े हैं, ठीक है, उसमें जो गैसों का आदान प्रदान हो रहा है वह किसके वजह से होगा? फेफड़े की बात कर रहे हैं, फेफड़ों में गैस का आदान प्रदान किसके माध्यम से होता है? क्या पाई जाती हैं? वायु कूपिकाएं। वायु कूपिकाओं को ही क्या कहते हैं? एल्वोलाई कहते हैं, एल्वोलाई। ठीक, अगला क्वेश्चन, मनुष्य में दायां फेफड़ा कितने पिंडों में विभाजित है? तीन। दायां वाला तीन, बायां वाला दो। ये तीन, ये दो, ये बड़ा है, ये छोटा है, ठीक है, यह चौड़ा है, ठीक, यह लंबा है और पतला है, ठीक है, क्योंकि इसके पास दिल है। अगला, एम्फीसेमा बीमारी का संबंध किससे है? तो श्वास नली से नहीं है, फेफड़े से संबंधित है एम्फीसेमा। अगला डिजीज है, फेफड़ों की सुरक्षा हेतु इनके ऊपर कौन सी झिल्ली का आवरण होता है? तो अभी मैंने क्या कहा कि जो फेफड़े होते हैं उसमें कौन सी झिल्ली पाई जाती है? प्लूरा झिल्ली पाई जाती है, प्लूरा मेम्ब्रेन यानी प्लूरा झिल्ली। अगला, वायुमंडलीय ऑक्सीजन को फेफड़ों में ग्रहण करना, वायुमंडलीय ऑक्सीजन को फेफड़ों में ग्रहण करना और शरीर के विभिन्न भागों से आई हुई कार्बन डाइऑक्साइड गैस को वायुमंडल के में मुक्त करने की क्रिया को क्या कहते हैं? श्वासोच्छ्वास कहते हैं। सांस को अंदर लो और सांस को बाहर छोड़ो, उसे क्या कहेंगे? श्वासोच्छ्वास कहते हैं। अगला क्वेश्चन, स्वर रज्जु किसमें पाया जाता है? स्वर रज्जु मतलब जहाँ से स्वर रज्जु को कहते हैं वोकल कार्ड, क्या कहते हैं? वोकल कार्ड कहते हैं। तो ये किसमें पाया जाता है? लैरिंग्स में पाया जाता है, ठीक है। तो लैरिंग्स का आप किसे कहते हैं? कंठ को। कंठ जहाँ से हमारी आवाज़ निकलती है उसी को क्या कहते हैं? कंठ कहते हैं ना। तो ये कंठ में, और कंठ में कितनी हड्डियाँ होती हैं, यानी लैरिंग्स में कितनी हड्डियाँ होती हैं, सॉरी कितने कार्टिलेज होते हैं? नाइन कार्टिलेज होते हैं, हड्डियाँ नहीं कार्टिलेज पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस प्रक्रिया द्वारा श्वसन के दौरान गैसें रुधिर में प्रवेश करती हैं? तो किस प्रक्रिया के द्वारा श्वसन के दौरान जो गैस होती है वो रुधिर में प्रवेश करती है? विसरण के द्वारा, ठीक है। अगला, श्वसन प्रक्रिया में क्या चाहिए होता है? श्वसन प्रक्रिया में किसकी आवश्यकता होती है? ऑक्सीजन की। अगला क्वेश्चन, हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा लगभग कितनी परसेंट होती है? तो यह करीब होती है थ्री पॉइंट सेवन सिक्स के करीब होती है, ठीक है, तो लगभग चार परसेंट होती है।
तो देखो अब हमारे जो चारों तरफ है, ठीक है, गैसें हैं, तो अब मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा बताती हूँ कि हम कितनी गैसें कौन सी लेते हैं। तो सबसे ज़्यादा कौन सी गैस है? नाइट्रोजन है। कितनी परसेंट है? 78%, ठीक है। तो हम कितना लेंगे? 78%। बाहर कितना छोड़ेंगे? 78%। इतना ही तो छोड़ेंगे क्योंकि हमें उसकी ज़रूरत तो है ही नाइट-, नाइट्रोजन की। तो नाइट्रोजन हम जितना लेते हैं उतना बाहर छोड़ देते हैं, ठीक है। मतलब जितना हम, अ, नाइट्रोजन इनहेल कर रहे हैं उतना बाहर भी निकल जा रहा है, तो वो हमारे अंदर नहीं जाता है, फेफड़े में नहीं जाता है, ठीक। तो उसके बाद दूसरी हम कौन सी गैस लेते हैं? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन कितने परसेंट है? 21%। तो हम लेते कितना है? 21%। छोड़ते कितना है उसमें से? 16%, ठीक है। हम 21% जो ऑक्सीजन लेते हैं उसमें से 16% ऑक्सीजन जो हम बाहर निकाल देते हैं, पता है। इसके बाद तीसरा कौन सा बच गया? ऑक्सीजन, सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड, ये था ऑक्सीजन। और उसके बाद क्या बना? Carbon dioxide. Carbon dioxide बाहर है कितना? है कितना? 0.04%, इतना ही तो है। तो जितना है, जिस मात्रा में पाया जाएगा उसी मात्रा में हम लेंगे ना। तो 0.4% के रेशियो से पाया जा रहा है, तो 0.4% हमने ले लिया, ठीक है। लेकिन हम बाहर कितना निकाल रहे हैं? 3.6%। कितना? 3.6%। तो जब हम 3.6 या 7, कभी कभी 3.70 भी आपको कहीं दिख जाएगा, या 74, तो इतना अगर हम बाहर निकाल रहे हैं और ले कितना रहे हैं? इतना, ठीक है। तो हमें दो चीज़ें याद रखनी है, नाइट्रोजन तो हम उतना ही का जितना लेंगे उतना निकाल देंगे, लेकिन ऑक्सीजन 21% लेते हैं, 16% बाहर निकालते हैं। ऑक्स, जो कार्बन डाइऑक्साइड है 0.04% लेते हैं और बाहर कितना निकालते हैं? 3.6%। इसके साथ हम वाटर वेपर भी लेते हैं, ठीक है। जो वाटर वेपर है बाहर, जो भी धूल के कण वगैरह ये सब तो हम लेते ही हैं, साथ में वाटर वेपर जो है वो भी लेते हैं हम, ठीक है। तो इसको हम लेते हैं आगे। तो इतना आपको समझ में आ गया, याद भी हो जाएगा ये। अब किस प्रक्रिया में ऊर्जा मुक्त होती है? तो देखो जब श्वसन हम की क्रिया होती है तो श्वसन का मतलब क्या है? दहन। क्या है मतलब? श्वसन का मतलब क्या है? दहन। और किसका? ग्लूकोज का, ठीक है। तो ग्लूकोज जलता है और क्या उसके बाद निकलता है? एनर्जी मुक्त होती है, ऊर्जा मुक्त होती है। वही ऊर्जा तो हम काम में लेके ना यूज करेंगे, ठीक। तो आगे बढ़ते हैं अगला, मानव शरीर में फेफड़ों के भीतर गैसीय विनिमय से संबंध मुख्य, मुख्य संरचना कौन सी है? तो देखो यहाँ पर क्या पूछा है, मानव शरीर में फेफड़ों के भीतर गैसीय विनिमय से संबंध है मुख्य रचना कौन सी है? तो कौन सी होगी? एल्वोलाई होगी, ठीक है। एल्वोलाई जो गैसीय विनिमय हो रहा है वो कहाँ से होगा? जो लास्ट पार्ट होगा वहीं से होगा। और सबसे ज़्यादा इसमें क्या पाए जाते हैं? वायु कोष्ठक यानी एल्वोलाई, इसको कहते हैं वायु कोष्ठ कहते हैं। कौन सी क्रिया को ऑक्सी तथा अनाक्सी श्वसन का कॉमन स्टेप माना जाता है? तो ये ग्लाइकोलिसिस है, मैं आपको आगे बताऊंगी।
अगला, मनुष्य के श्वसन मार्ग से अंदर आने वाली वायु के ताप एवं नियमन में कार्य में सहायक झिल्ली कौन सी है? श्लेष्मा झिल्ली। काफ़ी ज़्यादा तो वायु का जो टेम्परेचर है उसको कौन मैनेज कर लेता है? नेसल कैविटी कर लेती है, ठीक है। अगला, श्वसन के दौरान सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस छोड़ी जाती है? तो सबसे ज़्यादा 78% क्या है? नाइट्रोजन। जितना लिया उतना छोड़ दिया तो क्या हो गया? नाइट्रोजन। अगला, वायु कोश के बाहरी स्तर पर किसका जाल फैला होता है? जो वायु कोश है, वायु कोश का मतलब क्या हुआ? एल्वोलाई। उसके बाहरी स्तर पर क्या होता है? उसके बाहरी स्तर पर क्या होता है? ब्लड सेल्स होती हैं। यही ब्लड सेल्स तो होती हैं ना जो क्या करेंगी वहाँ से आ, लेके जाती हैं, मतलब पूरे सब जगह ब्लड पहुंचाने का काम कौन करता है? ये ब्लड सेल्स करें, तो ये उसके बाहरी स्तर पर फैली होती है। अच्छा, एक चीज़ और, जो पल्मोनरी आर्टरी है ना, पल्मोनरी आर्टरी, ये तो आप जानती ही होगे, ये काम क्या करती है? जितना डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, यानी जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड मिला हुआ है, ऐसे ब्लड को पूरे बॉडी से लंग में यानी कि फेफड़े में ले जाने का काम कौन करता है? पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है। यही एक आर्टरी ऐसी है जो कि क्या करती है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यानी अशुद्ध रुधिर को फेफड़े में ले जाने का काम करती है। और फेफड़े से शुद्ध रुधिर को ले जाने का काम कौन करता है? पल्मोनरी वेंस। बाकी पूरे शरीर में जो डीऑक्सीजनेटेड यानी कि अशुद्ध रुधिर है उसको कौन ले जाता है? वेंस ले जाती हैं। लेकिन यहाँ पर जो अशुद्ध रुधिर है उसको कौन लेके आ रहा है? पल्मोनरी आर्टरीज लेके जा रही है। और यहाँ से पल्मोनरी वेंस क्या कर रही हैं? जो हार्ट है हमारा, उस हार्ट में ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके जाती हैं, ठीक है। और कहाँ पर? हार्ट में कहाँ पे? लेफ्ट एट्रियम में, ठीक है, लेफ्ट एट्रियम में। आ गया समझ में इतना? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मानव शरीर में ऑक्सीजन के अभिगमन का संयुक्त सही क्रम क्या है? तो फुफ्फुस के द्वारा, रक्त के द्वारा, ऊतक के द्वारा, ये सब मैं आपको आगे पढ़ाऊंगी। चलिए, इसके साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। ये काम आप लोग बहुत कम कर रहे हो, बहुत ही कम।